दोस्तों, GkArjunsir के चैनल में आपका एक बार फिर स्वागत है। ugc net exam 2023 history practice set 409 में, जिसकी परीक्षा 21 फरवरी से 10 मार्च को निर्धारित की गई है। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। वीडियो प्रारंभ करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। हाँ, और भी अगर आप प्रैक्टिस सेट देखना चाहते हैं 408 तक, तो उसका एक प्लेलिस्ट बना हुआ है जिसका नाम है यूजीसी नेट इतिहास, और उस प्लेलिस्ट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं। तो यहाँ से पिछले जितने भी 408 प्रैक्टिस सेट है इतिहास के आप लोग देख सकते हैं। इसके अलावा उस प्लेलिस्ट में आप जो है प्रीवियस ईयर्स के पेपर भी सॉल्व देख सकते हैं यूजीसी नेट इतिहास के। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। पहला क्वेश्चन है इसमें, निम्नलिखित में से किसने धर्म महाराज की उपाधि धारण की थी जिसका औचित्य उसके द्वारा अश्वमेध सहित अनेक वैदिक यज्ञों के संपादित करने से सिद्ध होता है? तो धर्म महाराज की उपाधि किसने धारण किया है? दिया है पुष्यमित्र, सर्वतात, समुद्रगुप्त, प्रवरसेन प्रथम। तो इसमें आपका जो राइट आंसर होगा वह है प्रवरसेन प्रथम। प्रवरसेन प्रथम। तो प्रवरसेन प्रथम जो है ये वाकाटक नरेश शासक था जिसने धर्मराज की उपाधि धारण की थी, और इसने जो है अश्वमेध यज्ञ सहित कई यज्ञों को भी संपादित करने वाला सिद्ध व्यक्ति था। और इसका विजय अभियान सभी दिशाओं में विजय अभियान था, और वाकाटक शासकों में एकमात्र शासक था जिसने जो है महाराजा की उपाधि भी धारण किया था ये, और इसने ही जो है धर्म और महाराज की उपाधि धारण की थी। तो इसमें ब्राह्मण ग्रंथ है, ब्राह्मण धर्म में ये महत्ता स्थापित करना चाहता था, और इसने जो है 4 अश्वमेध यज्ञ भी कराया था, जैसा कि यहाँ पर लिखा गया क्वेश्चन में। इसकी राजधानी नंदीवर्धन थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं इसमें क्वेश्चन नंबर 2 है, तमिल कवियों के तीसरे संगम की पीठ कहाँ थी? तमिल कवियों के तीसरे संगम की पीठ उरैयूर में, मदुरई में, तंजौर में या कांची में?
तमिल कवियों के तीसरे संगम की पीठ कहाँ थी? तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा दूसरा, मदुरई में। कहाँ पर? मदुरई। और इसकी अध्यक्षता किए थे नक्कीर ने, नक्कीरर, नक्कीरर ने किया था इसकी अध्यक्षता, जो तीसरे संगम का आयोजन हुआ था मदुरई में। क्वेश्चन नंबर तीन है, शैलेंद्र नरेश श्री बालपुत्र द्वारा नालंदा में निर्मित एक विहार के लिए निम्नलिखित में से किस भारतीय शासक ने पांच गांव दान में दिए थे? कुमारगुप्त प्रथम, हर्ष, देवपाल या भास्कर वर्मन। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा तीसरा, देवपाल ने, देवपाल। तो शैलेंद्र नरेश ये जावा के राजा थे, जावा देश के, जिसको यव भूमि के नाम से भी जाना जाता था इसको प्राचीन काल में यव भूमि। तो इन्होंने जो है नालंदा में एक विहार बनवाने के लिए देवपाल से आज्ञा मांगी थी और देवपाल ने इनको पांच गांव भी दान में दिए थे। और देवपाल जो है धर्मपाल का पुत्र था, ये पाल वंश का शासक था। और देव देवपाल ने जो है इसकी राजधानी अगर पूछेगा तो इसने अपनी राजधानी मुंगेर बनाई थी, मुंगेर। क्वेश्चन नंबर चार है, अरब लेखकों ने दक्षिण के किस राजवंश की गणना संसार के चार सार्वभौम शासकों में की थी? वातापी के चालुक्य, कल्याणी के चालुक्य, कोंकण के मौर्य या मान्यखेट के राष्ट्रकूट। तो अरब लेखकों ने दक्षिण के किस राजवंश की गणना जो है संसार के चार सार्वभौम शासकों में की है? तो इसका राइट आंसर इसमें हो जाएगा चौथा सही है, मान्यखेट के राष्ट्रकूट, मान्यखेट के राष्ट्रकूट। तो मान्यखेट के राष्ट्रकूट राजवंश की गणना जो है संसार के चार सार्वभौम शासकों में की जाती है। और इस वंश की अगर स्थापना करें राष्ट्रकूट वंश की, तो इसकी स्थापना दंती दुर्ग ने सात सौ बावन ईस्वी में किया था। दंती दुर्ग, मान्यखेट या मालखंड इसका नाम था, मान्यखेट, कहीं कहीं मालखंड भी मिलता है। ये राष्ट्रकूटों की राजधानी थी। क्वेश्चन नंबर पांच पर आते हैं, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? तो यहां पर पूछ रहा है कौन सुमेलित नहीं है। राजशेखर, विद्युसाल भज्जिका, ये तो सही सुमेलित है। श्रीहर्ष नैषधीय चरित, ये भी सही सुमेलित है। महेंद्र वर्मन कविराज मार्ग, ये वाला सुमेलित नहीं है। शूद्रक मृच्छकटिकम ये सुमेलित है। तो कविराज मार्ग महेंद्र वर्मन की नहीं है, किसकी है ये? कविराज मार्ग महेंद्र वर्मन की नहीं है तो, तो ये है राष्ट्रकूट एक शासक था जिसका नाम था अमोघ वर्ष। अमोघ वर्ष इस शासक का नाम था, ये इसकी है रचना कविराज मार्ग। और यह कन्नड़ भाषा में, ये भी ध्यान दीजिएगा, ये कन्नड़ भाषा में है। क्वेश्चन नंबर छः है कथन और कारण से दिया है। पूर्व मध्यकाल में क्षेत्रीय राजनीति के उदय के साथ साथ दरबारी कवियों द्वारा राजाओं की जीवनी लिखने का क्रम प्रारंभ हुआ। तो ये तो सही है, प्रारंभ हुआ था कि पूर्व मध्यकाल में जो क्षेत्रीय राजनीति का उदय है, साथ साथ दरबारी कवियों और राजाओं की जीवनी लिखने का क्रम प्रारंभ हुआ था, तो सही है पूर्व मध्यकाल में ही। कारण दिया है यहाँ पर संध्याकर नंदी का रामचरित श्लेष शैली में लिखा गया है, जिसमें महाकाव्य के नायक राम की कथा के अतिरिक्त पाल नरेश रामपाल का भी विवरण मिलता है। ये भी सही है और व्याख्या भी करता है, तो इसमें ए आर दोनों सही है, आर ए की सही व्याख्या करता है, तो इसका राइट आंसर पहला वाला आपका आंसर इसमें हो जाएगा सही। क्वेश्चन नंबर सात है, तुर्कान चिहलगानी का उल्लेख किसने सबसे पहले किया? यहां पर ध्यान दीजिएगा, सबसे पहले किसने किया था? तुर्कान चिहलगानी का उल्लेख किसने सबसे पहले किया था? तो यहाँ सबसे पहले पूछा जा रहा है किसने किया था। दिया है तबकात नासरी में, या फुतू उस सलातीन में, या किताबे रहला, या खजाइनुल फुतू में। तुर्कान चिहलगानी, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फुतुह अस सलातीन। इसका राइट आंसर यही होगा फुतुह अस सलातीन में सबसे पहले तुर्कान चिहलगानी का उल्लेख मिलता है। इसकी रचना अगर पूछता है तो इसकी रचना किया था ईसामी ने, इसकी रचना ईसामी द्वारा की गई थी। और यह जो है सर्वप्रथम, यानी यहाँ पर देखिएगा सबसे पहले पूछा है तो सबसे पहले जो है ये तुर्कान चिहलगानी का विवरण इसमें मिलता है इस ग्रंथ में। हाँ, तुर्कान चिहलगानी क्या है तो यह जो है एक प्रकार से कह सकते हैं दल था जो अमीरों का दल था, और इसमें संख्या 40 थी, और संख्या 40 होने के कारण ही इसको जो है तुर्कान चिहलगानी कहा जाता है। और तुर्कान चिहलगानी के जो है ये गुट बनाया गया था इल्तुतमिश के द्वारा। किसने इसको गुट को बनाया था? इल्तुतमिश।
जिसे चलीसा दल के नाम से जाना जाता है। तो इल्तुतमिश इसका संस्थापक कह सकते हैं इस दल का। और आगे चलकर जो है ये इसको समाप्त किया गया था और इसको समाप्त करने का वाला शासक का नाम था बलबन। तो बलबन ने जो है ये संगठन को समाप्त कर दिया था, तुर्काने चेहलगानी। क्वेश्चन नंबर आठ पर आते हैं। आठवां नंबर देखिए, किस मंगोल सेनापति ने अलाउद्दीन खिलजी को हराया था? तो उस मंगोल सेनापति का नाम पूछा जा रहा है जिसने अलाउद्दीन खिलजी को हराया था। दिया है कदर या तुगलक ख्वाजा या तरगी या इकबाल मंद। इसमें कौन सा आंसर सही होगा? तो किस मंगोल सेनापति ने अलाउद्दीन खिलजी को हराया था? तो उसका नाम था तरगी। इसका राइट आंसर तीसरा सही होगा इसमें तरगी। तो तरगी के नेतृत्व में मंगोलों ने जो है 1303 ईस्वी में दिल्ली पर आक्रमण किया था और यह अलाउद्दीन के शासनकाल में चौथा ये मंगोल आक्रमण था जिसमें अलाउद्दीन खिलजी को पराजय का सामना करना पड़ा था। और इस युद्ध में अलाउद्दीन खिलजी जो है चित्तौड़ अभियान से लौटा था और इसका कारण यही था कि उसकी सेना जो है अपर्याप्त थी, यानी संख्या कम थी और एक प्रकार से कहते हैं कमजोर स्थिति में थी ये। और अलाउद्दीन मंगोलों से युद्ध की स्थिति में नहीं था, इसलिए उसने सीरी किले अपने सुरक्षा का प्रबंध किया था ये। तो यहाँ पर दिया स्पष्ट रूप से अलाउद्दीन खिलजी को हराया था तरगी 1303 ईस्वी में और चौथा मंगोल आक्रमण था ये, ये भी कह सकते हैं इसमें। क्वेश्चन नंबर नौ पर आते हैं। दीवान ए खालसा निम्नलिखित में से किस कार्य को देखने के लिए जिम्मेदार था? दीवान ए खालसा सतत कृषि भूमि के लिए या पुरस्कार के रूप में दी गई राजस्व मुक्त भूमि के लिए या राज्य के सीधे नियंत्रण में आने वाली भूमि के लिए या ऊसर भूमि के लिए। दीवान ए खालसा, तो इसमें आपका राइट आंसर तीसरा सही है, राज्य के सीधे नियंत्रण में आने वाली भूमि को क्या कहा जाता था? दीवान ए खालसा। दीवान ए खालसा यानी दीवान ए खालसा के अगर बारे में जानें तो ये एक प्रकार से सीधा नियंत्रण आने वाली जो भूमि थी के लिए जिम्मेदार था। और सल्तनत काल में जो है कृषि के योग्य जो भूमि होती थी उसका निर्धारण की दृष्टि इसमें दो भागों में किया गया था। पहला था कि खालसा भूमि एक केंद्रीय शासन के नियंत्रण में आने वाली भूमि थी और इसका सीधा, इसका लगान जो सीधा केंद्रीय कोष में ही संग्रहित या इकट्ठा किया जाता था और इसकी देखरेख वाले अधिकारी को दीवान खालसा के नाम से जाना जाता था। और दूसरा था इक्ता व्यवस्था। तो इक्ता एक प्रकार की भी भूमि को सैनिक और सैनिक अधिकारियों के जो वेतन के बदले में आवंटित की जाती थी, ये व्यवस्था थी दीवान खालसा में। क्वेश्चन नंबर दस है और अंतिम क्वेश्चन है सुमेलित करने वाला। चलिए इसको सुमेलित करते हैं।
मालगुजार, तो मालगुजार जो है ये का चौथा होगा भूमि धारक प्राथमिक जमींदार। मुफ्ती किसको कहा जाता था? तो मुफ्ती जो है आपको मुस्लिम विद्वान जो धार्मिक नियमों के विशेषज्ञ होते थे उनको मुफ्ती कहा जाता था। खानजाद, खानजाद कहा जाता था स्थानीय मुस्लिम संस्था को। सॉरी, इसका अंजुम, अंजुम है, स्थानीय मुस्लिम संस्था को अंजुमन कहा जाता था। और खानजाद जो है आनुवंशिक मुस्लिम अभिजात को कहा जाता था। इस प्रकार ये सुमेलित है। इसका कूट आप देखेंगे तो इसमें पहला वाला जो कूट है ये वाला आंसर आपको सही देखने को मिलेगा। तो ये था क्वेश्चन आज के लिए। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के यहाँ अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।